हाल के एक दो दिनों में congress party विभिन्न विवादों में घिरी है। इनमें से तीन विवादों का विश्लेषण, संक्षिप्त विश्लेषण मैं आज की वीडियो में करना चाहूंगी। सबसे पहली बात है shashi tharoor की, और यह जुड़ी है lahore think fest से, जिसकी लिंक उन्होंने खुद अपने ट्विटर पर शेयर की थी। वहां पर जो उन्होंने बयान दिए वे भारत सरकार की आलोचना करते थे कोविड से निपटने के सरकार के प्रयासों को लेकर, और इसके बाद shashi tharoor विवादों के घेरे में घिर गए, क्योंकि bharatiya janata party की ओर से कहा गया कि क्या आवश्यकता थी किसी पाकिस्तानी फोरम में जाकर भारत की आलोचना करने की। यह बात एक तरह से सही भी है। यदि आपको सरकार के प्रयासों की आलोचना करनी है तो उसे आप देश में ही कर सकते हैं। यदि आप किसी दूसरे देश में, और वह भी pakistan जैसे देश में जाकर करते हैं जिसके भारत से अच्छे संबंध नहीं है, तो उसे देश विरोधी के रूप में देखा जा सकता है। इसके अलावा उन्होंने जो बयान दिया उसमें rahul gandhi का समर्थन था। उसमें कहा गया कि rahul gandhi पहले से इस विषय की गंभीरता को जानते थे और उन्होंने जो सुझाव दिए उनका अनुसरण किया जाना चाहिए था। पहली बात तो rahul gandhi के सुझाव आपस में ही विरोधाभासी थे। एक तरफ वे बेरोजगारी को लेकर आवाज उठा रहे थे और दूसरी ओर वे लॉकडाउन भी चाहते थे। यह आपस में विरोधाभासी है। रही बात मोदी सरकार के प्रयासों की, तो कोविड से निपटने के लिए किसी भी देश के पास अच्छा उदाहरण नहीं था। ऐसे में एकमात्र रास्ता था ट्रायल एंड एरर करके सीखना, और ऐसा ही मोदी सरकार ने किया। ट्रायल एंड एरर करके हमें कुछ गलतियों का भी पता चला और जिस पर हमने सुधार करके आगे बढ़े, और आज कोविड के रूप में भारत की स्थिति बेहतर है। दूसरी बात है जो जुड़ी हुई है टिकट को लेकर बिहार विधानसभा के। यहाँ पर congress टिकट दिया गया है maskoor ahmad usmani को, जो aligarh muslim university के पूर्व छात्र अध्यक्ष रहे हैं और साथ ही जिन्ना समर्थक भी माने जाते हैं। इसको लेकर भी congress विवादों के घेरे में आ गई है, क्योंकि जिस व्यक्ति का टिकट काट कर उस्मानी को टिकट दिया गया है उसने स्वयं ही कहा है कि यदि किसी और को टिकट दिया जाता तो वे इतने नाराज नहीं होते, लेकिन किसी जिन्ना समर्थक को टिकट देना क्या दर्शाता है, क्योंकि congress तो गांधीवादी विचारधारा की है और जिन्ना उसके विरोधी हैं, तो क्यों congress ने इन्हें टिकट दिया। इनका मैं कुछ बैकग्राउंड बता दूं। ये aligarh muslim university में एक धरना प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे थे जब जिन्ना की फोटो लगाने की मांग की जा रही थी। कुल छह मामले इन पर दर्ज हैं, जिसमें धोखाधड़ी, जालसाजी, किडनैपिंग, भाजयुमो नेता पर हमला, इस प्रकार के मामले भी हैं और साथ ही इस धरना प्रदर्शन में पुलिस पर हमले का मामला भी उन पर दर्ज किया गया था। हालांकि इस आरोप को बाद में हटा दिया गया था क्योंकि कुछ बयान आए जिन्होंने ये कहा कि असली में उस्मानी हमले को रोकने का प्रयास कर रहे थे। इस प्रकार का इनका बैकग्राउंड है और भाजपा ने इन पर निशाना साधते हुए कहा है कि वे अपने कार्यालय में जिन्ना की फोटो लगाते हैं और ऐसे व्यक्ति को congress ने टिकट दिया है।
तीसरी बात जुड़ी है madhya pradesh के उपचुनावों से, जहां पर पूर्व मुख्यमंत्री kamal nath के बयान विवाद के घेरे में आ गए हैं। उन्होंने imarti devi को आइटम कहकर संबोधित किया, जिसे अपमानजनक देखा जा रहा है और इसके विरोध में भाजपा नेता और शिवराज सिंह चौहान दो घंटे का मौन धरना प्रदर्शन भी कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने अपनी सफाई में जो कहा वह ये था कि आइटम उन्होंने कहा, लेकिन यह असम्मानजनक शब्द नहीं है। सरकारी कामकाजों में भी आइटम नंबर करके सूची बनाई जाती है और हर व्यक्ति आइटम है, इस प्रकार की बात उन्होंने अपने बचाव में कही। लेकिन madhya pradesh congress की ओर से इस प्रकार के मिसोजिनिस्ट कमेंट आना नई बात नहीं है। पहले भी ऐसा देखा गया है जिसमें कई नेता और इवन जो congress का हैंडल है, madhya pradesh congress का ट्विटर हैंडल, वहां से भी इस प्रकार के बयान आए हैं। इसकी आलोचना ज्योतिरादित्य सिंधिया ने भी की है और कहा है कि एक दलित नेत्री जो कि सरपंच के पद से उठकर मंत्री तक बनी, उनके प्रयासों को इस प्रकार से धूमिल करने का प्रयास हो रहा है और इस प्रकार की बात उठी। ये थे तीन विवरण। मैं हूं निष्ठा अनुश्री, आप देखते रहें swarajya.